हेलो गाइस, pushpa ki rasoi में आप सबको स्वागत है। आज हम लेके आए हैं बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी ब्रेकफास्ट, तो जिसको हम बनाएंगे। तो इसके पहले आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि मेरी रेसिपी आप सबको कैसी लगती है। तो ये देखिए, मैंने चने की दाल ली हुई है और इसमें मैंने थोड़ा मिक्स दाल भी कर दी है ज़रा सी। इस तरह से मैंने रात भर भिगो को रख दिया था। अब हम इसमें मिक्सी के जार में लेकर के इसको पीस लेंगे। यदि मिक्सी आपके पास नहीं है तो आप सिलबट्टे में भी इसको बारीक पीस के पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, मैंने थोड़ा सा आटा भी लिया हुआ है और ये जो मैंने दाल पीसी हुई है इसमें हम डाल देंगे प्याज और हरी मिर्च, थोड़ा सा नमक। और ये देखिए, आटा में भी मैं थोड़ा सा नमक भर लगाया था और ये जैसे सादा आटा लगता है इस तरह से आटा लगा लेंगे और हम इसकी छोटी-छोटी लोइयाँ बनाएंगे। और इस तरह बीच में इसको गड्ढा जैसा करके, जैसे हम गुजिया वगैरह भरते हैं तो उसका पतला होता है, और इसको हम हाथ से ही इस तरह से बना लेंगे। और बीच में थोड़ी सी जो हमने फीलिंग बनाई हुई है भरने के लिए उसको हम भर देंगे और इस तरह से इसको दबा करके हम फोल्ड कर देंगे। तो ये रेसिपी है जो बहुत ही हेल्दी होती है और बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाती है और ये खाने में भी बहुत अच्छी टेस्टी लगती है। तो आप इस तरह से इसमें कोई झंझट भी नहीं है बनाने में, खाली आपको चने की दाल भर लगना है। मैंने थोड़ा आ, मुझे साली दाल बनानी थी तो मैंने इसमें से थोड़ा सा मूंग की दाल और थोड़ी सी मसूर की दाल और थोड़ी सी उड़द की ज़रा ज़रा सी ही डाली है। आप खाली चने की दाल का भी बना सकते हैं। तो इस तरह से मैंने सारी लोइयों को बना करके और उसको फीलिंग भर के अब मैं रख दूँगी। अब हमें एक पैन में लेना है पानी और जिसमें आपको बनाना हो कढ़ाई में, जो थोड़ा चौड़ा बर्तन हो तो ज़्यादा अच्छा रहता है या भगोना हो। तो ये मैंने कढ़ाई में थोड़ा पानी रख दिया था और पानी जब हमारे खौलने लगे तो उसमें दो बूंद हम तेल डाल देंगे ताकि हमारे ये जो फरे बन रहे हैं वो चिपके ना। और ये देखिए, थोड़े टाइम पे ये पक के तैयार हो गए हैं। तो आपने देखा था मेरे बेटर के जो मैंने दाल का बैटर पीसा हुआ था वो तो कितना गीला था और ये जब इस तरह से पानी पकता है तो ये अपने आप सूख जाता है।
उधर कहाँ हो यहीं पे।
तो ये मैंने दूसरी रेसिपी भी बनाई हुई है, इसकी रेसिपी आपको देखना हो तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। वो आलू के स्नैक बनाए हुए हैं। अब हमें क्या करना है कि इसको थोड़ा सा तेल में फ्राई कर लेंगे। इससे क्या होगा कि जो थोड़ा बहुत कच्चापन होगा वो चला जाएगा और ये हमारा जो ब्रेकफास्ट बन रहा है वो बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होगा। तो आप चाहें तो ऐसे भी खा सकते हैं, पर मैं थोड़ा फ्राई कर देती हूँ, इससे टेस्ट इसका दुगना हो जाता है। तो आप इस तरह से इनको तेल में फ्राई कर लें और आँच को तेज़ ही रखें, इसको हमें धीमे आँच में नहीं पकाना है। तो ये देखिए, मेरे अब आज का जो मेरा फरा वाला नाश्ता बन रहा है तो आपको कैसा लग रहा है तो आप ये कमेंट करके ज़रूर बताएं और आप बना कर के भी, भी देखें, ये खाने में बहुत अच्छा लगता है। मेरे यहाँ तो सबको बहुत पसंद आ रहा था। मैंने कहा बहुत मिठाई और बहुत मैदा की चीज़ें हो गई, आज कुछ ना हट के नाश्ता बनाया जाए। तो मैंने इस तरह से बच्चे के लिए स्नैक बनाए हुए हैं और ये मैंने फरे वाली रेसिपी बनाई हुई है। तो अब हमारे ये फ्राई हो चुके हैं, अब हम इनको निकाल लेंगे। थोड़ा जब गोल्डन हो जाए तो इसको निकाल लें आप। और आप ये ना सोचें कि जो फिलिंग है वो फैलेगी, ऐसा कुछ नहीं है। ये बहुत ही आसानी तरीके से फ्राई हो जाते। देखिए मैं आपको पलट के भी दिखा रही हूँ, इस तरह से उलट पुलट करके आपको दोनों तरफ अच्छे से सेक लेना है। मैं जितनी भी रेसिपी बताती हूँ वो हो वही दिखाती हूँ जो मैं घर पे बनाती हूँ। मैं बार बार आपसे कहती हूँ कि मेरे वीडियो को आप पूरा देखें। मैं कुछ भी दिखावटी या बनावटी वैसी चीज़ें नहीं बनाती हूँ, जो घर पे खाते हैं हम लोग बस उसी की रेसिपी बना के मैं इस पर डाल देती हूँ। यदि आप लोगों को अच्छा लगता है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं और बना करके एक बार ज़रूर देखें और वीडियो अच्छा लगे तो शेयर ज़रूर करें। तो ये देखिए हमारे ये फ्राई हो चुके हैं। अब हम किसी प्लेट में इसको निकाल लेंगे। ये नाश्ता ऐसा है, इससे हमारा पेट भी भर जाता है और आप किसी टाइम भी बना सकते हैं। बस खाली चने की दाल थोड़ी जो हम फुलाते हैं उसमें थोड़ा घंटा दो घंटा टाइम लगता है। मैंने तो रात में भिगो के रख दिया था और इसको आप एक दो दिन फ्रिज में रख भी सकते हैं और जब भी आपका मन करे तो आप चाय के साथ में या आप ऐसे भी जैसे भी आपको पसंद हो उस तरह से आप खा सकते हैं। ये देखिए मेरे फरे सिक के तैयार हो गए। अब हम इसमें थोड़ा सा तड़का लगा देंगे जिससे हमारा जो फरे का टेस्ट है वो और भी दोगुना हो जाएगा। तो मैंने इसमें थोड़ी सी पतली पतली प्याज काट दी हैं और ऑयल मैंने बिल्कुल खाली छोटी चम्मच ही एक ही तेल डाला था। उसमें थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे ताकि इसका जो फरे का कलर है और भी अच्छा लगे। तो ज़रा सा हल्दी, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और हम इस पर बस नमक थोड़ा सा डाल के, ज़्यादा ज़रूरत नहीं क्योंकि हमने आटे में नमक वैसे ही लगाया था और जो मसाला था उसमें भी नमक था। तो इस तरह से थोड़ा सा धीमी आंच में फ्राई कर लेंगे और ये हमारी रेसिपी बन के अब एकदम तैयार है। तो ये देखिए अब हम चटनी बना लेंगे। तो अब हम लाए हैं नाश्ता अपना बना के। ये देखिए हमारी चाय भी बन चुकी है। हम दो लोग हैं तो मैंने बच्चे को और अपने हस्बैंड को चाय दे दी और ये देखिए फरे भी रख दिए, चटनी भी, और जो दूसरा स्नैक भी बनाया हुआ था मैंने उसको भी रख लिया है क्योंकि बच्चा मेरा ये फरा नहीं पसंद करता है, उसको आलू के स्नैक। तो आप ये थोड़ा सा मैगी मसाला डाल के यदि पसंद हो, और बेटा मेरा मैगी मसाला डाल के ही पसंद करता है। और मैंने थोड़ा सा ये सॉस लिया हुआ है, थोड़ी चटनी भी मैंने बनाई हुई है। आपको जिस तरह से पसंद हो आप उस तरह से लीजिए। तो आज का वीडियो मैं यहीं समाप्त कर रही हूँ। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। बाय।